हाय एवरीवन, ये देखिए आज हम ये बहुत ही सुंदर सा और बहुत ही स्मूथ सा बिल्कुल रेडीमेड लुक का बॉर्डर बनाना सीखेंगे। ये देखिए, ये साइड में इस तरह से ये बिल्कुल स्मूथ एजेस इसके बनते हैं। दोनों साइड में देखिए ये इस तरह से बिल्कुल इसके एजेस जो हैं वो स्मूथ बनते हैं और बहुत ही सुंदर सा रेडीमेड लुक का ये बॉर्डर बनता है और बिल्कुल एक ही जैसा ये बनता है। इसमें कोई भी छोटा या बड़ा फंदा नहीं बनता। तो देखिए कितना सुंदर सा ये बनकर आता है। ये फ्रंट साइड से ऐसे दिखता है और बैक साइड से ये इस तरह से दिखता है और बहुत ही स्टिचेबल है। इसे आप चाहें तो फुल sweater वगैरह में भी या कैप में, मफलर में भी डाल सकती हैं। तो देखिए, और बनाने में भी बहुत ही ये इजी है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर 21 Fande लिए हैं। आपने अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से जितने भी Fande आपको चाहिए होंगे उतने ही आप ले लीजिए। तो देखिए इसे कैसे स्टार्ट करेंगे। तो प्लस एक एक्स्ट्रा फंदा रखेंगे, दो दो के मल्टीपल से हम इसके Fande डालेंगे। तो अब देखिए ये इसकी फर्स्ट रॉ है और इसकी फाउंडेशन रॉ है। तो देखिए कैसे करेंगे। ए स्टिच इसका हम बुनकर लेंगे सीधा, फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। इसे हमने सिंपली बनाना है, जैसे हम रेगुलर बॉर्डर बनाते हैं वैसे ही इस सारी रो को बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, उल्टा, सीधा, लास्ट का फंदा उल्टा, ऐसे सीधा बना लेंगे। ये देखिए हमारी first row foundation row complete हो गई है। ये हमारी रॉन्ग साइड है। तो देखिए कैसे स्टार्ट करेंगे, यहाँ से हमारा मेन पैटर्न स्टार्ट होगा। तो देखिए कैसे करेंगे, ए स्टिच स्लिप करेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे। अब देखिए ये हमारा सीधा फंदा है, इसको सीधा बना लेंगे, फिर धागा आगे करेंगे। ये हमारा उल्टा फंदा है, इसे पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, धागा आगे ही रखेंगे। अब धागे को ऐसे पीछे लेकर जाएंगे, फिर से सीधा फंदा सीधा बुनेंगे, धागा आगे करेंगे, उल्टा फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, धागा पीछे, सीधा फंदा सीधा, उल्टा फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, धागा पीछे, सीधा फंदा सीधा बनाएंगे, उल्टा फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, सीधा फंदा सीधा बना लेंगे, फिर उल्टा फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, धागा पीछे लेकर जाएंगे, सीधा फंदा सीधा बना लेंगे, उल्टा फंदा purl wise sorry purl wise slip करेंगे, सीधा फंदा सीधा बना लेंगे, स्लिप करेंगे, सीधा फंदा सीधा, उल्टा फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, सीधा फंदा सीधा, धागा आगे फिर से स्लिप करेंगे और सीधा फंदा सीधा बना लेंगे, धागा आगे, उल्टा फंदा, इसको ये देखिए हमने इस तरह से उल्टा नहीं बनाना है, इसको हम ऐसे आगे की साइड से लाकर उल्टा बनाएंगे। अब देखिए राइट साइड में आ गए हैं और इसकी सेकंड रो है। अब देखिए ए स्टिच जो है इसको हम ऐसे स्लिप कर लेंगे, फिर धागा आगे लेकर आएंगे। अब ये हमारा एक उल्टा फंदा है, इसको पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, फिर धागा पीछे लेकर जाएंगे, फिर देखिए बाकी के फंदे एक सीधा एक उल्टा बना लेंगे। ये देखिए ये हमारा जो स्टार्टिंग का फंदा है, फर्स्ट फंदा हम स्लिप करेंगे, फिर हमने सेकंड फंदा भी पर्ल वाइज स्लिप करना है, फिर बाकी के फंदे एक सीधा एक उल्टा बनाएंगे। देखिए एक सीधा उल्टा, इन सभी फंदों को हमने बुनना है, इनको बिना बुने नहीं उतारेंगे, सिर्फ इसके स्टार्टिंग के जो दो फंदे हैं उनको ही हम बिना बुने उतारेंगे।
एक सीधा, एक उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, धागा आगे। अब देखिए लास्ट के दो फंदे हैं, फिर से इसको पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे और ये हमारा सीधा फंदा है, इसको सीधा बना लेंगे। तो देखिए ये हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे ऐसे ही रिपीट करेंगे। एक बार फिर से देख लीजिए, ये इसकी फर्स्ट रो है और रॉन्ग साइड है। ए स्टिच पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, धागा पीछे लेकर जाएंगे, ये हमारा सीधा फंदा है, इसको सीधा बुन लेंगे, धागा आगे लाएंगे। अब हमारी फर्स्ट रो में जो हमारे उल्टे फंदे हैं उनको पर्ल वाइज स्लिप करेंगे और जो सीधे फंदे हैं उनको निट करेंगे। ये देखिए पर्ल वाइज स्लिप करेंगे और सीधा फंदा निट करेंगे, स्लिप करेंगे और निट करेंगे, पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, फिर से निट करेंगे, बुनेंगे, स्लिप करेंगे, सीधा फंदा सीधा बनाएंगे, स्लिप करेंगे, सीधा बुनेंगे, स्लिप करेंगे, सीधा बुनेंगे। इसकी रॉन्ग साइड में हमने उल्टा फंदा स्लिप करना है और सीधा फंदा उसको बुन कर लेना है। ये देखिए स्लिप करेंगे और सीधा फंदा सीधा बुनेंगे, धागा आगे करेंगे, लास्ट का फंदा है, इसको हमने इस तरह से उल्टा नहीं बुनेंगे, इसको ऐसे नीचे की साइड से ऐसे लाकर उल्टा बनाएंगे। अब देखिए सेकंड रो है राइट साइड, फिर से इसको पर्ल वाइज स्लिप कर लेंगे, धागा आगे लेकर आएंगे और ये हमारा उल्टा फंदा है, इसको पर्ल वाइज स्लिप करेंगे। ये स्टार्टिंग के हमारे दो फंदे हमने स्लिप करने हैं, इनको हमने बुनना नहीं है। फिर धागा पीछे लेकर जाएंगे और ये सीधा फंदा सीधा बुनेंगे, उल्टा फंदा उल्टा बना लेंगे, सीधा फंदा सीधा, उल्टा फंदा उल्टा। ये हमारी राइट साइड में हमने सभी फंदे इसके बुनकर लेने हैं और साइड के जो दो फंदे हैं उनको स्लिप करेंगे, सीधा बुनेंगे, फिर से उल्टा बुनेंगे, निट करेंगे, पर्ल, निट एंड पर्ल।
सीधा बुनेंगे, उल्टा, सीधा, ये लास्ट के दो फंदे हैं, उल्टा फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, धागा पीछे लेकर जाएंगे, इसको हमने बुनना नहीं है और सीधा फंदा इसको बुनकर लेंगे। तो देखिए ये इसके दोनों साइड एजेस इसके इस तरह से बहुत ही स्मूथ बनेंगे, बिल्कुल रेडीमेड लुक में इसके एजेस बनकर आएंगे। तो यही हमने दो रो इसकी बार बार रिपीट करती जानी है और हमारा ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर सा और बहुत ही प्यारा सा पैटर्न है। इसे आप as a border, as a button पट्टी यूज़ कर सकते हैं। अगर चाहें तो इसे आप फुल sweater में डाल सकते हैं या इसे आप कैप में, मफरल में भी ट्राई कर सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you friend for watch my video.